गुड मॉनिंग स्टूटेंट्स मैं आज आप लोग को अध्याय दो भालू ने खेली पुट बॉल पढ़ाऊंगी यह मैंने यहां पर कखेंशल लेके रखे हैं इससे पहले मैं आपको इस अध्याय के छोटा से सारंस बताऊंगी इस सहाली में एक शेर की बच्चे का उनके बारे में बताया गया है शेर का पच्चा ठंड के मौसम में गोल मटोर हुआ एक जामन के पेड़के नीचे सोया हुआ था उधर से एक भालू सहाब आ रहे थे वो मॉनिंग वॉक में निकले हुए उन्होंने देखा कि एक बाल है क्यों नमोस बाल को खेल कर अपने गर्मी ले आओ अपने मुझ में फूर्ती आ जाएगी यह सोचकर उसने अपने पैरों से बाल को उच्छा लिया जैसे उच्छाला शेर का बच्छा जोर से दहाड़ा और जाकर एक पेड़ की डाल पकड़ ली डाल पकड़ी तो बहुत धणाम से नीची गिरने के लिए वा तो भालू राजा उसको जाके पकड़ लिये फिर ऐसे करते करते उस शेर के बच्छा ने सोचा अरे वारी तो बहुत अच्छा खेले ऐसे करते अंध में पहालो थभ गाया बहुत पर च्छल अरे मैं यह क्या कर रहा हूं मैं तो महुत थक्या हूं तब उस बाग का जिस बाग में वो डाली पेड लगा हुआ था उस बाग का माली आ गया माली आके बहुत जोड़ से चीबुस्ता किया उस शेर के बच्ची को बुला लाओ फरजाना दो इस डाल का तुमने तोड़ा है खरजाना तो तब शेर का बच्चा डर गया और वहां से नौदो गयारा हो गया चली अब हम इसका कफिन शब्द बढ़ते हैं वक्त मतलब समय कोहरा ओस या धूंत भी कहते हैं से हम आफट संकट फूर्टी जैसे हम बोलते हम में फूर्टी नहीं आ रही है रफ्तार उसको ह गड़वड़ी मतलब चल्दबाजी चल्दबाजी में कोई काम नहीं करना चाहिए अब मैं आप लगों को इस कहानी का सही और गलत बताऊंगे भालू ने शेर के बच्चे को उछाल दिया सही या गलत हां भालू ने शेर के बच्चे को उछाल दिया शेर के बच्चे ने प पेड़ किडाल को पकड़ लिया शेर का बच्चा माली को देख वहीं खड़ा था नहीं जब बाली आया तो शेर का बच्चा वहां से 9-11 हो गया भालू ने शेर के बच्चे को बारा बार उच्छा ला हाँ क्योंकि शेर के बच्चे को मुँ भालो बाल बाल उच्छा रहा था तो उसे बहुत मज़ा आ रहा था